दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको सिखाने वाला हूं कि कैसे आप PhonePe app का upi pin change कर सकते हैं। गाइस दो कंडीशन हो सकता है, या तो आपको upi pin याद है फिर भी आप चेंज करना चाहते हैं, या फिर आप upi pin को भूल गए हैं तो वहां पर आपको रीसेट करना पड़ेगा। दोनों ही केसेस में मैं आपको upi pin change करना सिखाऊंगा। वीडियो पूरा लास्ट तक ध्यान से देखते रहिएगा। चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं।
सो गाइस, इसके लिए सबसे पहले आपको PhonePe एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर नीचे की तरफ देख सकते हैं my money का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद आप यहाँ पर लेफ्ट साइड देख सकते हैं बैंक अकाउंट का ऑप्शन मिल रहा है, बैंक अकाउंट पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे ऊपर की तरफ आपके बैंक अकाउंट का लास्ट का फोर डिजिट यहाँ पर अकाउंट नंबर शो करेगा। सिंपली आपको यहाँ पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे इसके बाद यहाँ पर बहुत सारे डिटेल्स आपके आ जाएंगे बैंक अकाउंट से रिलेटेड। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं upi pin का ऑप्शन आ गया है। यहाँ पर आपको रीसेट करने का और चेंज करने का दोनों ही ऑप्शन यहाँ पर अवेलेबल है। अगर आपको पिन याद है तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं, या फिर आप भूल गए हैं तो रीसेट कर सकते हैं। तो हमको याद है तो चलिए चेंज पर क्लिक कर लेते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर अपना upi pin जो याद है आपको वो इंटर कर लेना है सबसे ऊपर वाले सेक्शन में। तो यहाँ पर हमको upi pin इंटर कर लेना है जो हमको याद है। तो चलिए यहाँ पर इंटर कर लेता हूँ मैं। टू थ्री फाइव सिक्स मेरा upi pin है। तो यहाँ पर मैंने इंटर कर लिया है। अब नीचे की तरफ आपको यहाँ पर सेट upi pin में नया upi pin इंटर करना है जो आप यहाँ पर रखना चाहते हैं। तो मैंने यहाँ पर अपना नया upi pin इंटर कर लिया है। सिंपली यहाँ राइट पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर फिर से कंफर्म upi pin पर एक बार और कंफर्म करना है। वही upi pin जो आपने नया upi pin अभी इंटर किया सेम वही आपको इंटर करना है। इसके बाद फिर से आपको राइट पर क्लिक करना है। अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं थोड़ा सा प्रोसेस हो रहा है और यहाँ पर आप देख सकते हैं सक्सेसफुली अपडेट हो गया हमारा upi pin. अब मतलब हम जब भी ट्रांजैक्शन करेंगे तो इसी न्यू वाले upi pin के थ्रू ट्रांजैक्शन कर पाएंगे। चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आपको रीसेट करना है। तो सिंपली upi pin वाले सेक्शन में ही आपको रीसेट का ऑप्शन मिल रहा है, रीसेट पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको अपने एटीएम कार्ड का डिटेल्स फिल करना है। तो यहाँ पर ऊपर में आपको एटीएम कार्ड का लास्ट सिक्स डिजिट इंटर करना है और नीचे आपको एटीएम कार्ड का एक्सपायरी डेट इंटर करना है। इंटर कर लेने के बाद आपको सिंपली यहाँ प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं प्रोसीड पर क्लिक करता हूँ। अभी आपको यहाँ पर ओ टी पी इंटर कर लेना है जो भी आपके मोबाइल नंबर पर ओ टी पी आया है, और नीचे आपको एटीएम का पिन यानी कि एटीएम कार्ड का जो पिन आप एटीएम मशीन में जो पैसा निकालने के लिए पिन यूज़ करते हैं वो पिन आपको यहाँ पर इंटर करना है और सिंपली आपको नीचे की तरफ राइट पर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर सेट करने का आ जाएगा ऑप्शन। तो आप यहाँ पर अपना upi pin सेट कर सकते हैं। आप यहाँ पर नया upi pin इंटर कर लीजिए और राइट पर क्लिक कीजिए। इसके बाद आपको एक बार और कंफर्म करना है नया वाला upi pin. तो आप यहाँ पर फिर से एक बार upi pin इंटर कर लीजिए नया वाला और यहाँ राइट पर क्लिक कर दीजिए। अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं थोड़ा सा प्रोसेस हो रहा है और यहाँ पर सक्सेसफुली आपका upi pin सेट हो चुका है।
दोस्तों I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अभी तक आपने PhonePe app पर अपना अकाउंट नहीं बनाया है तो डिस्क्रिप्शन में आपको PhonePe app का लिंक मिल जाएगा, वहां से आप डायरेक्टली क्लिक करके प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर सकते हैं। अभी के लिए इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।